हेलो दोस्तों, मेरा नाम है सौरभ TechToTech चैनल में आप सभी का स्वागत है। तो दोस्तों आज मैं यहाँ पे देख सकते हैं पोर्ट्रॉनिक्स की तरफ से ये नेक बैंड आता है, Portronics Harmonics 230। तो इसका मैं आज Unboxing करने वाला हूँ और ये मैं सात दिनों से यूज़ कर रहा हूँ, तो इसका एक रिव्यू भी देने वाला हूँ। तो एक चीज़ पहले बोल देता हूँ, ये प्रोडक्ट अगर आप परचेस करना चाहते हैं तो मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन पे पोर्ट्रॉनिक्स का ऑफिशियल लिंक दे दिया है और डिस्क्रिप्शन पे एक Discount Code या कूपन कोड होगा, वो आप अप्लाई करके परचेस करेंगे तो आपको टेन परसेंट डिस्काउंट मिल जाएगा। तो डिस्क्रिप्शन आप जरूर चेक कीजिएगा। तो चलिए अभी इसका पहले Unboxing दिखा देते हैं, पर उससे पहले let's roll the intro.
यहाँ पे पोर्ट्रॉनिक्स का ब्रांडिंग है, मॉडल नंबर यहाँ पे देख सकते हैं Harmonics 230 Wireless Sports Headset। तो यहाँ पे देखिए 20 मिनट चार्ज देने से 4 घंटे का प्ले टाइम देता है। यहाँ पे कुछ फीचर्स वगैरह लिखा हुआ है, इस तरफ मॉडल नंबर लिखा हुआ है और पीछे की तरफ यहाँ पे ये बिल्ट इन माइक्रोफोन है, अप टू सेवन आवर्स का प्ले टाइम देता है और यहाँ पे ब्लूटूथ 5.0 का यूज़ किया गया है। यहाँ पे देखिए इसका एक साल का वारंटी है और यहाँ पे इसका एमआरपी देख सकते हैं वन ट्रिपल नाइन, लेकिन मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन पे लिंक दे दिया है, इसका कितना प्राइस है वहाँ पे क्लिक करके आप चेक कर सकते हैं और बाकी कुछ इन्फॉर्मेशन यहाँ पे दिया हुआ है, आप वीडियो पॉज करके देख सकते हैं। तो चलिए अभी इस बॉक्स को ओपन कर लेते हैं। तो यहाँ पे वारंटी रजिस्ट्रेशन के बारे में इंफॉर्मेशन दिया हुआ है, तो परचेस करने के बाद ये आप ज़रूर कर लीजिएगा। तो एक यूज़र मैनुअल दिया गया है, यहाँ पे स्मॉल एंड लार्ज साइज का एक्स्ट्रा ईयर टिप्स दिया गया है और यहाँ पे देखिए माइक्रो यूएसबी चार्जिंग केबल दिया गया है। तो यहाँ पे देख सकते हैं ईयरबड्स यहाँ पे मैग्नेटिक दिया गया है। इस तरफ देखिए वॉल्यूम अप डाउन का बटन दिया गया है, यहाँ पे पावर बटन दिया गया है और ये चार्जिंग पोर्ट यहाँ पे दिया गया है। बटन से यहाँ पे बहुत ही टैक्टाइल दिया गया है। तो यहाँ पे देखिए red and blue light blink कर रहा है, तो ये पेयरिंग मोड पे भी चला गया है। तो ये कनेक्ट हो गया है और यहाँ पे वॉल्यूम लेवल दिखा रहा है और यहाँ पे देखिए कितना इस पे चार्ज है वो दिखा रहा है।
तो अभी इसका फिजिकल ओवरव्यू और बिल्ड क्वालिटी के बारे में बात करते हैं। बिल्ड क्वालिटी इसका डिसेंट है, मतलब इस प्राइस रेंज में इसका बिल्ड क्वालिटी ठीक ठाक है। तो यहाँ पे देख सकते हैं ये सिलिकॉन का दिया गया है जो बहुत ही अच्छा है, एकदम सॉफ्ट है और आसानी से बेंड हो जाता है। तो इसको आप नेक पे पहनेंगे तो कोई प्रॉब्लम नहीं होगा, एकदम देखिए छोटा सा है और ये नेक पे बहुत ही अच्छे से फिट हो जाता है। यहाँ पे देखिए जैसा नेक का शेप है ऐसे ही ये फिट हो गया। और यहाँ पे देखिए ये मैग्नेटिक दिया गया है। वैसे तो इसका कोई फंक्शंस नहीं है, जैसे कि अटैच या डिटैच करने से प्ले पॉज कुछ नहीं होता है, लेकिन इसको आप अटैच करके रख देंगे तो ये यहाँ वहाँ नहीं जाएगा। और उसके बाद यहाँ पे सिलिकॉन का ईयर टिप्स दिया गया है जो कि बहुत ही सॉफ्ट है, कान में दर्द नहीं होता है। और यहाँ पे जो लगा हुआ है ये मिडिल साइज का ईयर टिप्स है। बॉक्स में तो मैंने दिखा दिया था स्मॉल और बिग साइज का ईयर टिप्स भी मिलता है एक्स्ट्रा, तो आपके कान के हिसाब से वो लगा लीजिएगा। मेरे कान पे तो ये मिडिल साइज का ईयर टिप्स बहुत ही आसानी से फिट हो रहा है, यहाँ पे देख सकते हैं बहुत ही अच्छे से यहाँ पे फिट हो रहा है। तो पूरा पहनने के बाद यहाँ पे देख सकते हैं कैसा लग रहा है। और बाकी सब यहाँ पे प्लास्टिक का यूज किया गया है। तो ये वाला वायर भी डिसेंट क्वालिटी का है, कुछ खास नहीं है, ब्रेडेड नहीं है। और इसका बटन्स मुझे बहुत ही अच्छा लगा, बहुत ही टैक्टाइल है। अभी इसका बेसिक कंट्रोल्स के बारे में बात करते हैं। पावर बटन को लॉन्ग प्रेस करेंगे तो ये ऑन हो जाता है और लॉन्ग प्रेस करेंगे तो ये पावर ऑफ हो जाता है। और यहाँ पे वॉल्यूम अप बटन और यहाँ पे वॉल्यूम डाउन बटन दिया गया है। और प्लस बटन को आप लॉन्ग प्रेस करेंगे तो नेक्स्ट सॉन्ग पे चला जाएगा और प्रीवियस सॉन्ग पे जाने के लिए माइनस बटन को लॉन्ग प्रेस करेंगे तो प्रीवियस सॉन्ग पे चला जाता है। और इस बटन को पावर ऑन ऑफ का बटन या मल्टी फंक्शन बटन भी बोल सकते हैं। इसको एक बार प्रेस करके म्यूजिक प्ले या पॉज कर सकते हैं।
और आप इसको एक सेकंड तक प्रेस एंड होल्ड करके रखेंगे तो ये वॉइस असिस्टेंट ओपन हो जाता है।
और कॉल आने पर इसको आंसर देने के लिए आप इसको एक बार प्रेस करेंगे तो कॉल रिसीव हो जाएगा और कॉल पे रहते वक्त आप इसको एक बार प्रेस करेंगे तो कॉल कट जाता है। और कॉल को डिक्लाइन या रिजेक्ट करने के लिए इसको एक सेकेंड तक लॉन्ग प्रेस करेंगे तो कॉल रिजेक्ट हो जाता है और इसको डबल प्रेस करेंगे तो लास्ट कॉल रीडायल हो जाता है। तो अभी इसके कनेक्टिविटी के बारे में बात करते हैं। तो यहाँ पे ब्लूटूथ 5.0 का यूज किया गया है जो कनेक्टिविटी में बहुत ही अच्छा है। तो इसका 10 मीटर तक रेंज है, मुझे कनेक्टिविटी में कोई प्रॉब्लम नहीं आया है। और सबसे अच्छी बात है कि ये दोनों डिवाइसेस में एक साथ कनेक्ट हो जाता है। एग्जाम्पल के तौर पर यहाँ पे देख सकते हैं मैंने दोनों स्मार्टफोन के साथ एक साथ कनेक्ट किया है, यहाँ पे डेस्कटॉप और स्मार्टफोन के साथ कनेक्ट किया है और यहाँ पे लैपटॉप और स्मार्टफोन के साथ एक साथ कनेक्ट किया है। तो कनेक्टिविटी में कोई प्रॉब्लम नहीं है। और हाँ, इसका जो 10 मीटर का रेंज दिया गया है वो ओपन एरिया के लिए है, मतलब बीच में कहीं पे ज्यादा दीवार हो तो 10 मीटर तक रेंज नहीं देगा, जो कि सभी वायरलेस कनेक्शन के लिए नॉर्मल होता है। बीच में कोई इंटरफेरेंस हो तो रेंज कम हो जाता है। तो अभी इसके बैटरी के बारे में बात करते हैं। तो यहाँ पे 110 mAh का बैटरी दिया गया है। ये सात घंटे का प्ले टाइम देता है 70% वॉल्यूम पे। आप पूरा 100% वॉल्यूम पे सुनेंगे तो और भी बैटरी लाइफ कम देगा। और स्टैंड बाई टाइम इसका 150 घंटा है। इसको फुल चार्ज करने में लगभग दो घंटा लगता है। और इसमें रैपिड चार्जिंग या फास्ट चार्जिंग सपोर्ट करता है। आप इसको 20 मिनट तक चार्ज करेंगे तो ये चार घंटे का प्लेबैक टाइम दे देता है। तो ये सब तो कंपनी क्लेम करता है, लेकिन मैंने जितना यूज किया है दो तीन दिन चला जाता है। तो बैटरी कितना दिन चलेगा वो तो डिपेंड करता है आपके यूज के ऊपर। तो बैटरी लाइफ भी इसका ठीक ठाक है।
तो अभी इसका लेटेंसी के बारे में बात करते हैं। हाँ तो इसका लेटेंसी के बारे में बात करना चाहे तो आप जब गेम्स खेलेंगे तो हाँ लेटेंसी देखने के लिए मिलेगा, जो इस रेंज के ईयरफोन में नॉर्मल है, इस रेंज के सभी ईयरफोन्स में लेटेंसी देखने के लिए मिलता है। मतलब आप जब गेम खेलेंगे तभी, लेकिन म्यूजिक जब सुनेंगे या मूवीज वगैरह देखेंगे या यूट्यूब पे वीडियो देखेंगे तो कोई लेटेंसी नहीं देखने को मिलेगा, तो वहां पे तो स्मूथ चलेगा, लेकिन आप गेम खेलने के टाइम पे लेटेंसी देखने के लिए मिलता है। तो एग्जाम्पल के तौर पे यहाँ पे आपको थोड़ा सा गेम खेल के दिखा देते हैं। तो अभी इसके कॉल क्वालिटी के बारे में बात करते हैं। तो कॉल क्वालिटी इसमें बहुत ही अच्छा है। तो इसमें cVc 8.0 Noise Reduction Technology का यूज़ किया गया है, जिसकी वजह से क्रिस्टल क्लियर कॉल क्वालिटी मिलता है। कॉल करते वक्त मुझे भी बहुत अच्छी तरह से सुनाई दे रहा था और मेरे ऑपोजिट साइड पे, मतलब रिसीविंग साइड पे जो बंदा है उसको भी बहुत अच्छी तरह से साउंड सुनाई दे रहा था। तो इसका माइक्रोफोन का क्वालिटी कैसा है उसका एक आइडिया देने के लिए आप लोगों को इसका एक रिकॉर्ड सुना देते हैं।
हेलो हेलो हेलो। तो अभी आप लोग जो आवाज़ सुन रहे हैं ये इस ईयरफोन से रिकॉर्ड हो रहा है। तो इस माइक्रोफोन का क्वालिटी कैसा है उसका एक आइडिया देने के लिए आप लोगों को ये रिकॉर्ड सुना रहा हूँ। तो ऊपर एकदम स्लोली फ़ैन चल रहा है, तो उसका नॉइज़ आ रहा है कि नहीं आप लोग ज़रूर बताइएगा। Hello hello hello.
तो अभी इसका साउंड क्वालिटी या म्यूजिक क्वालिटी के बारे में बात करते हैं। इसमें 10 एम एम का ड्राइवर यूज किया गया है, जिसके लिए बहुत ही अच्छा इसमें साउंड क्वालिटी देता है। ओवरऑल आपको इसमें एक बैलेंस्ड साउंड सुनने को मिलेगा। इसका बेस तो बहुत ही अच्छा है, लेकिन उसके साथ साथ इसका ट्रेबल और वोकल्स भी बहुत ही अच्छा है। तो ओवरऑल साउंड क्वालिटी इसका बहुत ही अच्छा है। तो इसका तो सब कुछ आप लोगों को बता दिया है। तो अभी कंक्लूजन पे आते हैं। तो मुझे तो इसको सात दिन यूज करने के बाद बहुत ही अच्छा लगा। तो फ्रैंकली बोल रहा हूँ कि अनबॉक्सिंग करने के बाद इसका बिल्ड क्वालिटी मतलब कुछ खास नहीं लगा था, लेकिन हाँ आप प्राइस पॉइंट देखेंगे तो उसके हिसाब से बिल्ड क्वालिटी इसका ठीक ठाक है। मतलब यहाँ पे जो आ, सिलिकॉन का यूज किया गया है ये तो बहुत ही सॉफ्ट है, ईयरबड्स भी आ, बहुत ही सॉफ्ट है, लेकिन आ, यहाँ पे आ, जो प्लास्टिक का यूज किया गया है तो उसमें आ, थोड़ा सा चीप लगा था, लेकिन प्राइस पॉइंट के हिसाब से देखा जाए तो ठीक ही है। मगर उसके बाद धीरे धीरे इसको जब यूज़ करने लगा तो बहुत ही अच्छा लगा यूज़ करने के बाद। इसका कॉल क्वालिटी बोलिए, म्यूजिक क्वालिटी बोलिए, इसका कनेक्टिविटी बोलिए, सब कुछ इसका बहुत ही अच्छा है। उसके बाद इसका डिज़ाइन मुझे बहुत ही अच्छा लगा, मतलब ज़्यादा बड़ा नहीं है, एकदम छोटा सा है। मतलब ये नेक पे देखिए एकदम बहुत ही अच्छी तरह से सेट हो रहा है, बहुत ही अर्गोनॉमिक डिजाइन बनाया गया है। और यहाँ पे एकदम यहाँ से जो वायर निकलता है वो मैं हर वक्त बोलता हूँ वो अच्छा नहीं लगता है, लेकिन यहाँ से डायरेक्ट निकल के यहाँ पे ईयर पे जाता है तो वो वाला डिज़ाइन मुझे बहुत ही अच्छा लगता है जो कि वो इसमें है। तो डिज़ाइन के लिए एक थम्स अप। तो बाकी इसमें आईपी रेटिंग नहीं दिया गया है, मगर आप जिम पे जाएंगे तो इसको लेके स्वेट वगैरह में ये प्रॉब्लम नहीं करेगा। लेकिन आप हाँ बारिश में इसको यूज मत कीजिए, क्योंकि इसमें आईपी रेटिंग नहीं दिया गया है, तो वो ट्राई मत कीजिए, ये खराब भी हो सकता है। तो बाकी सब बहुत ही अच्छा लगा। और हाँ, आप अगर गेम खेलना चाहते हैं तो या वीडियो एडिटिंग वगैरह प्रोफेशनल काम वगैरह करना चाहते हैं तो ये ईयरफोन आपके लिए नहीं है। तो गेम्स में और प्रोफेशनल काम में वो थोड़ा लेटेंसी आपको देखने को मिलेगा, तो वो आप अवॉइड कीजिए। तो बाकी सब इसका बढ़िया है। तो इस प्राइस रेंज में आप कोई नेक बैंड ईयरफोन परचेस करना चाहते हैं तो ये ज़रूर आप देख सकते हैं। इसको आप परचेस करना चाहते हैं तो मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन पे लिंक दे दिया है, वहां से आप परचेस कर सकते हैं। और हाँ, पोर्ट्रॉनिक्स के ऑफिशियल वेबसाइट से आप परचेस करेंगे तो वहां पे आपको 10% डिस्काउंट मिल जाएगा। वो Discount Code या कूपन कोड मैंने डिस्क्रिप्शन पे दे दिया है, वो कोड आप यूज करके 10% डिस्काउंट पा सकते हैं। तो वीडियो इतना था कि दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो please press the like button, अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर कीजिएगा। और इसके बारे में कोई सवाल हो तो आप नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर पूछ सकते हैं। और मेरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा, क्योंकि ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियोस मैं लाता रहता हूँ। तो थैंक यू दोस्तों, वीडियो इतना था कि फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए take care, stay positive and stay creative.